नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का पाथफाइंडर पर। सो भारत के द्वारा अपने oiltrade में एक बहुत ही मेजर रीस्ट्रक्चरिंग को अनाउंस किया गया है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये खबर जो है आज मॉर्निंग में ही सामने आई है और सबसे पहले इस खबर को वेस्टर्न मीडिया के द्वारा कवर किया गया है। बताया गया है कि India का जो सबसे बड़ा प्राइवेट ऑयल कॉन्ग्लोमरेट है, that is Reliance Industries Limited, उन्होंने ऐलान किया है कि उनकी जो uae के दुबई में जो क्रूड ऑयल को लेके टेक्निकल टीम है, उस टीम को वो अब वहां से वापस भारत बुलाने वाले हैं in a major global oiltrade restructuring. आप लोग यहां पे देख सकते हैं खबर दोस्तों आज मॉर्निंग में ही सामने आई है और उसके बाद ये सेम खबर हमारी इंडियन न्यूज मीडिया के द्वारा भी कवर करी गई है। And very very simply India की जो Reliance इंडस्ट्रीज़ है उन्होंने ये साफ साफ बोल दिया है कि हम लोग एक बहुत बड़ी रीस्ट्रक्चरिंग कर रहे हैं अपने ट्रेडिंग ऑपरेशंस में, जिसमें कि हम लोग हमारी कंप्लीट जो टेक्निकल टीम जो कि दुबई में थी उसको वापस भारत के मुंबई में बेसिकली बुला रहे हैं। एंड इन्होंने दोस्तों साथ में ही अपना रीज़न भी बिल्कुल क्लियरली बता दिया है कि अब से हम लोग हमारा जो कच्चा तेल है वो मेनली Russia से लेने वाले हैं, because आज से तीन चार महीने पहले आपको याद होगा मुकेश अंबानी की Reliance इंडस्ट्रीज के द्वारा Russia की जानी मानी कंपनी रॉसनेफ्ट के साथ एक वन ईयर लंबी डील को साइन किया गया था। एंड उसके बाद अब इन्होंने कहा है कि अब हम लोग जो हमारा तेल है वो बेसिकली मेनली Russia से ही लेने वाले हैं। समझेंगे, बात करेंगे इस पूरी डील के बारे में जो हमें यहाँ देखने को मिली है। ऑल्सो ये जो इतना बड़ा मूव है ये India के द्वारा क्यों किया जा रहा है, कैसे India अपनी ऑयल प्रोक्योरमेंट की स्ट्रैटेजी को चेंज कर रहा है, उसके बारे में चर्चा भी करने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को प्राप्त करना चाहते हैं, तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल्स के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा कि Unacademy के ऑफलाइन सेंटर्स नई Delhi के करोलबाग, नई Delhi के मुखर्जी नगर एवं उत्तर प्रदेश के Prayagraj एवं बिहार के Patna में आ चुके हैं और इन सभी एरियाज में हम लोग आपके लिए दी हुई डेट्स के ऊपर जीएस बैचेस को लॉन्च कर रहे हैं, जिसके साथ साथ CSAT, essay writing classes, current affairs coverage और टेस्ट सीरीज जैसी सेवाएं भी अवेलेबल करवा रहे हैं। कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है, हमारे सेंटर को विजिट कर सकते हैं या फिर सिंपली नीचे दिए गए फ़ोन नंबर्स पर फ़ोन कर सकते हैं, हमारी टीम आपको रीच आउट करेगी। और साथ ही में अगर आप लोग फ्री स्टडी मटेरियल पाना चाहते हैं तो हमारी नई ऐप को डाउनलोड करिए, इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दिया गया है। All right, so directly coming to the point, क्या है जो कि Reliance के द्वारा अनाउंसमेंट करी गई है? तो Reliance ने सबसे पहले तो ये कहा है कि देखिए अब हमारी स्पॉट कार्गोज को परचेज करने की जो नीड है वो बहुत ज़्यादा कम हो चुकी है। स्पॉट कार्गोज का मतलब क्या होता है, जैसे मान लीजिए कुछ ऑयल के ट्रेडर्स हैं तो ये लोग क्या करते हैं, पूरी दुनिया में देखते रहते हैं कि कहाँ पर ऑयल का क्या दाम है, यूएसए में क्या दाम है, मिडल ईस्ट में क्या दाम है, Russia में क्या दाम चल रहा है, साउथ अमेरिका में क्या दाम चल रहा है, अफ्रीका में क्या दाम चल रहा है। और डिपेंडिंग अपॉन कि जो भी इनको बेस्ट डील मिल जाती है उसी दिन की ये अपनी जो ऑयल की डील है इसको इमीडिएटली वहाँ पर साइन कर देते हैं एंड अकॉर्डिंगली उतने तेल को परचेज कर लेते हैं। लेकिन अभी Reliance ने कहा है कि अब हमें स्पॉट कार्गोज में डील करने की आवश्यकता ही नहीं है, because Reliance ने कहा कि अब हमारी एक लॉन्ग टर्म डील है, एवरग्रीन काइंड ऑफ डील है, जो कि हमने Russia के साथ और, और भी बड़े-बड़े जो क्रूड ऑयल के एक्सपोर्टर्स हैं, प्रोड्यूसर्स हैं, उनके साथ हमने साइन कर ली है, जिसकी वजह से अब हम लोग जो एक्स्ट्रा कॉस्ट है वो इनकर नहीं करने वाले, because Dubai में जो हमारा स्टाफ था उसका हमें बहुत खर्चा पड़ रहा था और अब हम लोग वो वाली कॉस्ट को इनकर नहीं करने वाले हैं। अगर मैं दुबई ऑफिस के बारे में बात करूं तो ये वाला जो ऑफिस है Reliance इंडस्ट्रीज़ के द्वारा 2021 में ही इसको ओपन किया गया था। ओपन करने के पीछे मेन कारण वही था कि स्पॉट कार्गोस की जो डील्स हैं वो करनी है, ताकि जब भी मौका मिले, जब भी कोई बेस्ट डील मिले तो उसको बेसिकली साइन करना है। एंड इसके लिए ही Reliance के द्वारा ये 20 के आसपास क्रूड ऑयल के ट्रेडर्स थे जिनको दुबई ऑफिस में यहाँ पे स्टेशन किया गया था। और ये वाला जो ऑफिस था ये Russia यूक्रेन का जब से युद्ध शुरू हुआ है उसके बाद से ये ऑफिस बहुत एक्टिव हो चुका था, because जो India Russia यूक्रेन से भी अपने तेल को मंगवा रहा था उसके भी जो स्पॉट कार्गोज हम लोग मंगवाते थे वो भी ये दुबई ऑफिस ही था जो कि इसमें ट्रेड करने में, डील्स को लेने में हेल्पफुल साबित हो रहा था। लेकिन दोस्तों अभी सिचुएशन काफ़ी बदल चुकी है। अगर आप ध्यान से देखेंगे पिछले दो से ढाई वर्षों के अंदर अंदर जो Russia का शेयर है India की एनर्जी मार्केट में वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। आप लोग पहले से जानते होंगे कि फरवरी 2022 के पहले अगर आप देखें तो Russia का इंडियन मार्केट में शेयर केवल 1% का था, लेकिन आज की डेट में Russia दोस्तों India में लार्जेस्ट शेयर को कमांड करता है। 39% के आसपास का मार्केट शेयर केवल Russia के पास है। दूसरे नंबर पर इराक है और डिफरेंस भी देख लीजिए बहुत ज़्यादा है। तीसरे नंबर पर सऊदी अरेबिया है एंड चौथे नंबर पर uae है, जिसका जो आपका शेयर है वो बहुत ही कम बन चुका है। बल्कि यहाँ पर भी आप देखिए दो दिन पहले खबर सामने आई थी कि Russia जो है वो भारत को टॉप ऑयल सप्लायर अभी भी लगातार बना हुआ है। एंड because Russia जब सप्लाई कर रहा था तो Reliance भी चूंकि भारत का one of the largest refiner है तो वो भी Russia से ही तेल को परचेज करने में लगा हुआ था। आप लोग देखिए Reliance जो कि अभी तक बिल्कुल भी Russia से तेल नहीं मंगवाता था, आज की डेट में डेटा ये बताता है कि 40% Reliance का जो क्रूड ऑयल है वो Russia की तरफ से ही आता है एंड ये सारा का सारा जो Reliance के पास आने वाला क्रूड ऑयल है वो उसको अपनी जानी मानी जामनगर की रिफाइनरी, जो कि one of the largest refineries in the world है, वहाँ पर उसकी प्रोसेसिंग कर रहा है। और इसमें Reliance को फ़ायदा भी बहुत है क्योंकि जो Russia से तेल वहाँ पे लिया जा रहा है ये भारी डिस्काउंट्स पे लिया जा रहा है एंड उसके बाद इसी तेल की प्रोसेसिंग करके Reliance इसको ईयू, कभी-कभार अमेरिका भी भेज देता है, जिससे कि Reliance को मोटी कमाई देखने को मिल रही है। एंड दोस्तों अभी जो ये इतना बड़ा फैसला Reliance के द्वारा लिया गया है वो इसीलिए लिया गया है because अब Reliance ने Russia के साथ एक लॉन्ग टर्म डील को साइन कर लिया है। यानी कि अब Reliance जो है वो Russia से स्पॉट कार्गोज में डीलिंग नहीं कर रहा, बल्कि वो लॉन्ग टर्म डील में डीलिंग कर रहा है, जिसमें कि आप देखिए जो रिसेंटली डील साइन हुई थी, कहा गया था कि एक महीने में केवल Reliance के द्वारा, मैं पूरे भारत की बात नहीं कर रहा हूं, एक महीने में केवल Reliance इंडस्ट्रीज के द्वारा कम से कम 3 मिलियन बैरल्स ऑफ ऑयल है जो कि Russia से खरीदा जाने वाला है। और इसमें भी ये डील में Russia भी बढ़ चढ़ के इसको साइन क्यों कर रहा था, because Reliance ने कहा था कि देखिए जो पेमेंट है वो भी हम लोग आपको रूबल में करने के लिए तैयार हैं, हमें इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। इसमें Russia ने बल्कि भारत में HDFC bank से एंड उधर से Russia का जो गैसप्रोम बैंक है, इनकी आपस में एग्रीमेंट साइन हुआ है, जिसके बेसिस पर जो पेमेंट है वो भी Russia की लोकल करेंसी में ही पूरी हो रही है। नाउ इससे एक चीज़ तो क्लियर है कि India Russia का जो व्यापार है, ऑयल का व्यापार है, ये कहीं नहीं जाने वाला। लेकिन जो ये व्यापार यहाँ पे हो रहा है इससे परेशानी हो रही है वेस्टर्न कंट्रीज़ को। आप यहाँ पे देखिए India Russia का व्यापार इतना बढ़ चुका है कि दोस्तों India ने चाइना तक को सरपास कर दिया है to become Russia top oil buyer. In fact India Russia का व्यापार इसलिए भी कहीं नहीं जाने वाला because India Russia से कच्चा तेल खरीद के कम से कम बताया जाता है कि साढ़े दस बिलियन डॉलर के आसपास का फॉरेन एक्सचेंज है जो कि India ने यहाँ पे बचाया है, जो कि अगेन अपने आप में बहुत ही बड़ी खबर बन जाती है। एंड जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं वो इस चीज़ को लेकर काफ़ी नाखुश हैं। पहले आपको मालूम होगा वेस्टर्न कंट्रीज़ डायरेक्टली ही India को टारगेट कर रही थी कि आप व्लादिमीर पुतिन से या फिर Russia से तेल खरीदना बंद कर दीजिए। और अभी दोस्तों जो व्लादिमीर ज़ेलेंस्की हैं, जो व्लादिमीर ज़ेलेंस्की यूक्रेन के प्रेसिडेंट हैं, जब पीएम मोदी यूक्रेन के दौरे पर गए थे तो उस टाइम पर उनके थ्रू वेस्टर्न कंट्रीज कहलवा रही हैं कि प्लीज़ आप पुतिन से तेल लेना बंद कर दीजिए, प्लीज़ अगर आप उनसे तेल लेना बंद करेंगे तभी जाकर के युद्ध खत्म होगा, तब तक ये युद्ध खत्म नहीं हो सकता है। लेकिन अभी जो हमें ट्रेंड्स देखने को मिल रहे हैं और ये जो बहुत बड़ा ट्रेंड हमें देखने को मिल रहा है, ये इस चीज़ को बिल्कुल क्लियर कर देता है कि India का जो Russia के साथ ऑयल व्यापार है ये बिल्कुल भी कम होने नहीं वाला है। एंड वैसे बाय the way अगर आप लोग सोच रहे हैं कि क्या India अब केवल और केवल लॉन्ग टर्म डील्स ही करने वाला है, स्पॉट कार्गोज में डील नहीं करने वाला, तो ऐसा भी नहीं है। यहाँ पर क्लियरली बताया गया है कि अगर India को कभी स्पॉट कार्गो में बेटर डील मिलेगी, यानी कि मौके पे अगर हमें कोई बेटर डील मिलेगी तो हम लोग वहाँ से कच्चा तेल लेंगे, फिर भले हमें अमेरिका से लेना पड़े, फिर भले हमें किसी भी कंट्री से लेना पड़े, लेकिन उस केस में हम लोग जो स्पॉट परचेजेज हैं उसके लिए भी हमेशा आगे रहेंगे ही रहेंगे। देखते हैं दोस्तों क्या होता है। आपकी जो भी राय है हमें डेफिनेटली बताएं कमेंट सेक्शन में। Thank you so much for listening, stay tuned.